जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Defence Gyan YouTube channel. China सन 2021 जून तक अपना तीसरा Aircraft Carrier जो है उसको लॉन्च कर देगा। तो ये काफ़ी चिंता की बात है भारत के लिए, क्योंकि भारत के पास इस टाइम पे मात्र एक Aircraft Carrier है और उसका नाम है आईएनएस विक्रमादित्य। दूसरा जो भारत का Aircraft Carrier है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है और ये भी सन 2022 और 23 तक ही भारतीय जो नेवी है उसमें शामिल हो पाएगा। और चाइना का जो प्लान है सन 2026 और 27 तक करीब करीब छः Aircraft Carrier को बना लेने का है और जो चाइना की नेवी है उसको सौंप देने का है। तो ये काफ़ी चिंता की बात है भारत के लिए, क्योंकि भारत के जो Aircraft Carrier हैं वो काफ़ी कम हैं। भारत के पास मात्र दो Aircraft Carrier रहने वाले हैं। देखते हैं आगे क्या होता है।